Protein supplement और Shilajit Le Shakte Hai क्या? देखो, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, अगर आपने इसको समझ लिया तो आप जो फिटनेस की जर्नी है बेसिकली आपकी, उसमें बहुत ज्यादा सुखी रहोगे, खुश रहोगे। और नहीं समझा तो आप जिंदगी भर ये सब चीजें खरीदते ही रहोगे और परेशान रहोगे। सो, सबसे पहले तो मैं बात करूंगा, देखो प्रोटीन के साथ आप creatine, multivitamin, fish oil, pre workout और भी अदर सप्लीमेंट्स आते हैं, citrulline malate, alpha lipoic acid, vitamin K two, calcium, जाने कितने टाइप के सप्लीमेंट्स हैं। तो आप ये सब साथ में ले सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर ये पता होना चाहिए कि इनमें से हमें कितने सप्लीमेंट्स की जरूरत है। एग्जाम्पल के तौर पे आप ये बात समझिए, मान के चलो आपको टीवी लेनी है, ओके, आप बाजार गए इलेक्ट्रॉनिक शोरूम पे, वहां पर आपको ढेर सारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स मिलेंगे, तो आप क्या सबको खरीदते फिरोगे? लेनी तो आपको टीवी ही है ना, क्या वॉशिंग मशीन भी लेनी है, वॉल फैन भी लेना है, एडजस्ट फैन भी लेना है, सब कुछ ये सब नहीं लोगे ना, क्योंकि आपको पता है लिमिटेड पैसे हैं। सो, अब इसी एग्जांपल को आप इधर रखिए सप्लीमेंट साइड। आपने समझा कि आपको प्रोटीन सप्लीमेंट की जरूरत भी है क्या? नहीं समझा। आपने ये समझा कि आपको Shilajit की जरूरत भी है क्या? नहीं समझा। और बहुत से लोग तो आ, ये भी सोचते हैं अश्वगंधा, गोक्षुरा सब कुछ ऐड कर लो, जिससे कि आपका स्ट्रेस भी सही रहेगा और जो आपका लिबिडो है वो भी परफेक्ट रहेगा। अरे यार, कुछ भी कर रहे हो, कुछ भी खा रहे हो आप, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको यहाँ पर सिंपल सी एक ही बात की जरूरत है, जो भी आपका ट्रेनर है, ओके, जिससे भी आप डाइट चार्ट बनवाते हो, खुद तो लेते नहीं होगे, अगर खुद लेते हो तो आपको इतना जरूर पता होना चाहिए कि आपको बॉडी की किसकी नीड है किसकी नहीं। Then उस हिसाब से आप उस पर्टिकुलर सप्लीमेंट को सिलेक्ट करिए, जिससे कि आपके पैसे भी बचेंगे और आप एक जो रिजल्ट के लिए काम कर रहे हो, बेसिकली जो गोल आप अचीव करना चाह रहे हो वो हो जाएगा। और मैं यहाँ पर एक और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ। सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी और सबसे अच्छी खासी जो मेडिसिन है ना, वो आपका घर का खाना है, ओके, जो आप वेरियस टाइप्स के फूड खाते हो ना, वो सब, और साथ में वेजिटेबल्स, दूध, दही, ये सब आप जितने ज्यादा नेचुरली सोर्सेज रखोगे वेरियस टाइप्स के, उधर से आपको विटामिन्स, मिनरल्स, आपके कार्बो, फैट और प्रोटीन, ये सब आपको परफेक्ट तरीके से मिलता रहेगा। और यहाँ पर कोई अगर ये बोल देना कि आपको ये सब जो मैंने बताया है ना कि इस टाइप्स के खाने से पूर्ति नहीं हो पाएगी, तो इतना सा कष्ट कर लेना, उस बंदे को जरा मुझसे मिला देना, मैं बात कर लूंगा कि भाई साहब ऐसा क्या है कि जिसकी वजह से हमें सप्लीमेंट लेना पड़ेगा। और मैं आपको आगे एंड कार्ड में Shilajit से रिलेटेड, अश्वगंधा से रिलेटेड ये सब वीडियोस और भी दे दूंगा, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ सके कि मैं इन डेप्थ क्या बोलना चाहता हूँ गहराई में। सो ये था टॉपिक, I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा, और आपने जो मेरी इतनी देर तक बात सुनी उसके लिए thank you.